हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Kamalesh Vishwakarma यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि फ्रेंड्स ये आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों का N C V T M I S का ऑफिशियल वेबसाइट है, जो कि फाइनली आप लोगों का ITI परीक्षा 2021 का फाइनली आप लोगों का लेटर भी आ चुका है, जो कि यहाँ पर जितने भी छात्रों का ITI first year, ITI second year, यहाँ पर जिसका एग्ज़ाम हो रहा है सीबीटी के फेज के माध्यम से, तो उसी के लिए यहाँ पर आप लोगों का लेटर आया हुआ है डीजीटी का कि आप लोगों का जो परीक्षा है वो यहाँ पर आप लोगों का फिर से करवाने के लिए यहाँ पर आप लोगों का लेटर जारी हुआ है। और यहाँ पर जितने भी छात्रों का एग्ज़ाम हो रहा है सीबीटी के माध्यम से, तो उनका एग्ज़ाम यहाँ पर लगातार किसी भी कारण की वजह से उनका लगातार पोस्टपोन्ड रद्द होते जा रहा है। और उनका एग्ज़ाम जैसे भी हो रहा है उनका ऑनलाइन माध्यम से हो रहा है, बट उनका जो क्वेश्चन है वो नहीं चेंज हो रहा है, न तो उनका बटन क्लिक हो रहा है, न ही उनका एग्ज़ाम पेपर सबमिट हो रहा है, और ना ही उनका हॉल टिकट आ रहा है, और ना ही उनका रोल नंबर सबमिट हो पा रहा है, और ना ही उनका जो एग्ज़ाम पेपर है वो भी ओपन नहीं हो पा रहा है। जिसको लेकर यहाँ पर आप लोगों का डीजीटी का फाइनल लेटर जारी हुआ है, जो कि आज मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा और आप लोगों का डाउट भी क्लियर कर दूंगा कि जिसका एग्ज़ाम ठीक से नहीं हो पाया है उसको क्या करना है, उसका एग्ज़ाम फिर से होगा या नहीं होगा। और आप लोगों का फीस भी सबमिट हो चुका है, बट आप लोगों का अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ है, तो उसके लिए फाइनली आप लोगों का यहाँ पर लेटर जारी हो चुका है। तो आप लोगों को वीडियो को कंप्लीट और ध्यान से देखना है, तभी आप लोगों को मालूम हो पाएगा। और फ्रेंड्स आप लोग अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक करिए, और हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें। आपको नीचे एक रेड कलर का बटन दिखा सब्सक्राइब वाला, आप लोग उसे दबाना है और घंटी वाले आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आइए टाइम ना वेस्ट करते वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोगों का फाइनली ITI परीक्षा 2021 का आप लोगों का लेटर आ चुका है डीजीटी का, जो कि यहाँ पर ITI छात्रों के लिए बहुत ही बड़ी खबर आई हुई है। और यहाँ पर जितने भी छात्रों का ITI परीक्षा हो चुका है या होने वाला है तो उनके लिए यहाँ पर बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि उनका जो परीक्षा होगा वो दोबारा लिया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आज ही आप लोगों का डीजीटी ने भेजा है नोटिस कि आप लोगों का एग्ज़ाम ओएमआर या फिर सीबीटी के माध्यम से लिया जाए, या फिर आप लोगों का एग्ज़ाम जो है वो ऑनलाइन ना होकर आप लोगों का ऑफलाइन माध्यम से लिया जाए। तो फाइनली आप लोगों का लेटर आ चुका है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं यही लेटर आप लोगों का आया हुआ है ITI डीजीटी का। और फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, आप लोगों को मैं सबसे पहले डेट दिखा दूं कि ये आप लोगों का लेटर जो आया है ये आया है दिनांक 2 फरवरी 2021 को, ठीक है। ये आप लोगों का लेटर 2 फरवरी 2021 को आया हुआ है।
और जितने भी छात्रों का यहाँ पर ITI का एग्ज़ाम हो रहा है सीबीटी के माध्यम से, कई फेज के माध्यम से, तो उसके लिए यहाँ पर आप लोगों का जो एग्ज़ाम सेंटर है वो यहाँ पर ITI छात्रों को बहुत सी दिक्कतें आ रही हैं। उनके ITI छात्रों के भविष्य साथ यहाँ पर खिलवाड़ किया जा रहा है, क्योंकि आप लोगों का जो एग्ज़ाम है लगातार पोस्टपोन्ड होते आ रहा है। और ऐसे में जितने भी छात्रों का ITI कोर्स दो साल का है वो यहाँ पर चार साल का बन के रह गया है और जिसका एक साल का है उसका दो साल का बन के रह गया है। ऐसे में ITI छात्रों को बहुत सी प्रॉब्लम आ रही है, बहुत समस्या आ रहा है और इनको डिग्री ITI का नहीं मिल पा रहा है। और यहाँ पर ITI के स्टूडेंट ITI इसलिए करते हैं क्योंकि ये वो एक अच्छा सा जॉब कर लें, अप्रेंटिसशिप कर लें या फिर कोई फॉर्म अप्लाई कर लें ITI से रिलेटेड, तो इसी के लिए ITI करते हैं। बट मान लो उनका जब दो साल का ITI है, चार या पाँच साल लग जा रहे हैं ITI करने में, तो ये डिग्री कौन सी काम की होगी, तो आप लोग भी सोच सकते हैं। और इसीलिए ITI के लगातार यहाँ पर ITI के जो स्टूडेंट हैं लगातार धरना पे धरना किए जा रहे हैं, उन लोग रोड जाम कर रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इसीलिए आप लोगों का Dgt ने सोच कर यहाँ पर एक लेटर जारी किया गया है, जो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, प्रेषक प्रधानाचार्य राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान इटावा, ठीक है, ये इटावा का आप लोगों का नोटिस जारी हुआ है। इसके बाद आप लोगों का दिया गया है सेवा में निदेशक प्रशिक्षण महानिदेशालय कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय पूसा कैंपस नई दिल्ली, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दिनांक दिनांक दो फरवरी 2021 ये आपका डेट रहा। और इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं परीक्षा सीबीटी फेज छः दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, उसके बारे में आप लोगों का आया है। यानी फ्रेंड्स आप लोगों का फेज छः जो है वो आपका कोपा और इलेक्ट्रीशियन जो ट्रेड का आप लोगों का एग्जाम कैंसिल हुआ था वो आपका 28 जनवरी का आप लोगों का जो एग्ज़ाम कैंसिल हुआ है, उसके लिए यहाँ पर आप लोगों का दिया गया है कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि ITI छात्रों को लगातार यहाँ पर उनको डाउट्स आ रहे हैं, क्योंकि उनका जो एग्ज़ाम है उनका पहले तो हॉल टिकट सही से डाउनलोड नहीं हो पा रहा है, किसी का डाउनलोड भी हो रहा है तो पूरा का पूरा उनका जो हॉल टिकट है वो ब्लैंक आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर जिनका हॉल टिकट भी डाउनलोड हो रहा है तो उसका उसमें न तो नाम है, न तो परीक्षा केंद्र है, न तो उनका फ़ोटो है, ठीक है। और यहाँ पर जिनका डाउनलोड भी हो रहा है तो उसका यहाँ पर मान लो जो परीक्षा केंद्र है वो तो दिया है, बट उनका जो परीक्षा केंद्र बना हुआ है वो डेढ़ सौ, सौ से डेढ़ सौ किलोमीटर के रेंज में उनका परीक्षा केंद्र बना है। तो इतनी दूर ITI के छात्र किस प्रकार जाएंगे, उनके पास कोई भी साधन उपलब्ध नहीं है जाने के लिए, तो ऐसे में एग्ज़ाम जो उनका छूट जा रहा है। और मान लो यहाँ पर पहुँचते भी हैं तो उनका एग्ज़ाम जो है सीबीटी का नहीं हो रहा है, क्योंकि सीबीटी का सर्वर डाउन इतना ज़्यादा हो रहा है जिससे आप लोगों का एग्ज़ाम भी नहीं हो पा रहा है और आप लोगों का रोल नंबर भी रोल नंबर भी इसमें सबमिट नहीं हो पा रहा है और आप लोगों का क्वेश्चन नंबर भी चेंज नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में आप लोगों का एग्ज़ाम किस प्रकार लिया जाएगा, Dgt का बहुत ही बड़ी यहाँ पर गलती है, गड़बड़ी किया है Dgt ने। पहले उसको सीबीटी का सर्वर सही करना चाहिए, इसके बाद ही IT छात्रों का एग्जाम लिया जाना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं सीबीटी फेज छः दिनांक दो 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 हज़ार इक्कीस प्रथम पाली परीक्षा के संबंध में, यानी फ्रेंड्स आप लोगों का जो आप लोगों का दो फरवरी से आप लोगों का एग्जाम हुआ था उसी के संबंध में आप लोगों का यहाँ पर लेटर जारी हुआ है कि आप लोगों का जो फेज छः का दिनांक दो दो फरवरी दो हज़ार इक्कीस प्रथम पाली परीक्षा के संबंध में आप लोगों का यहाँ पर लेटर जारी हुआ है। यानी आप लोगों का इलेक्ट्रीशियन और कोपा और डीजल मैकेनिक के लिए यहाँ पर आप लोगों का लेटर जारी हुआ है। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, महोदय सादर अवगत कराना है कि अखिल भारतीय व्यावसायिक सीबीटी परीक्षा फेज छः प्रथम पाली दिनांक दो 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 हज़ार इक्कीस यानी दो फरवरी दो हज़ार इक्कीस में सम्मिलित होने वाले प्रशिक्षणार्थी के सीबीटी परीक्षा के समय किसी भी परीक्षार्थी का प्रश्न पत्र पूर्ण रूप से प्रदर्शित नहीं हो रहा था, जिस कारण फेज छः दिनांक दो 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 हज़ार इक्कीस प्रथम पाली की सीबीटी परीक्षा को निरस्त करते हुए पुनः कराने की कृपा करें। महोदय से निवेदन है कि उपरोक्त समस्याओं को निस्तारण कर प्रशिक्षणार्थियों के भविष्य को देखते हुए आगामी फेजों की मैपिंग करने का एवं परीक्षा कराने की संस्थान असमर्थ है। यहाँ पर आप लोगों का बता रहे हैं कि आप लोगों का जो आपका दो और तीन फरवरी को आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ है, वो यहाँ पर आप लोगों का किसी भी स्टूडेंट का यहाँ पर जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम पेपर है, प्रश्न पत्र है, वो आप लोगों का किसी का यहाँ पर सीबीटी में आप लोगों का कंप्यूटर प्रदर्शित यानी शो नहीं हुआ है और ना ही उनका रोल नंबर फिल हो पाया है और ना ही उनका एग्ज़ाम सबमिट हो पाया है। ऐसे में उनका एग्ज़ाम जो है वो कैंसिल कर दिया गया है। अब आप लोगों का जो एग्ज़ाम होगा वो दोबारा लिया जाएगा। आप लोगों के पास यहाँ पर एग्ज़ाम फ़ीस का आप लोगों का यहाँ पर जो प्रूफ है वो आपके पास है, तो आप लोग अपने ITI संस्थान के प्रिंसिपल से संपर्क करिए और आप लोगों का ITI के प्रिंसिपल बात करेंगे Dgt द्वारा और आप लोगों का एक एक्सेल सीट बनेगा जिसके माध्यम से आप लोगों का फिर से एग्ज़ाम करवाया जाएगा। ठीक है, तो आप लोग फटाफट ये काम कर दीजिए आज ही। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि आप लोगों का जो सीबीटी परीक्षा है वो आपका लगातार यहाँ पर निरस्त होते जा रहा है, क्योंकि आप लोगों का 28 जनवरी का भी आप लोगों का एग्ज़ाम रद्द कर दिया गया है और इसका एग्ज़ाम जो होगा वो आपका 22 फरवरी के बाद ही आप लोगों का एग्ज़ाम लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों का जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं वो शिफ्ट के माध्यम से हो रहे हैं और आप लोगों का जब तक सभी शिफ्ट का एग्ज़ाम कंप्लीट नहीं होता है तब तक जो यहाँ पर एग्ज़ाम रद्द हो रहे हैं वो यहाँ पर एग्ज़ाम अभी तक नहीं होगा। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं एम के सिंह प्रधानाचार्य का यहाँ पर आप लोगों का भवदी में यहाँ पर साइन यहाँ पर देख पा दिया गया है। तो ये लेटर आप लोगों का बिल्कुल प्रूफ है, आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। तो आप लोगों को अभी तक मेरे वीडियो को लाइक नहीं किए हुए हैं तो आप लोग इसे एक लाइक करिए और हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।